गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल touch exam में स्वागत है। देखिए, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं सामान्य ज्ञान के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आने वाले सभी EXAM के लिए महत्वपूर्ण होगा, जैसे DRDO MTS, SSC CHSL, CGL, Coal India Limited के सारे सब्सिडरी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और जितने भी MTS लेवल के हैं या तो जूनियर क्लर्क के लिए हैं, और ये सभी EXAMINATION में पूछे जाते हैं। इसके लिए चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज के Important Question से। फर्स्ट क्वेश्चन है, कॉस्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है? कॉस्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो इनका जो सही आंसर है वो है सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या? सोडियम हाइड्रोक्साइड कॉस्टिक सोडा का रासायनिक नाम है। इनका फार्मूला ध्यान में रखिएगा, फार्मूला इंपॉर्टेंट कभी-कभी पूछ दिए जाते हैं। इनका जो फार्मूला है वो है NaOH। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटोग्राफी में स्थिरीकरण के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? फोटोग्राफी में स्थिरीकरण के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इनका जो सही आंसर है वो है सोडियम थायोसल्फेट। क्या? सोडियम थायोसल्फेट। इनका जो फार्मूला है वो है Na2S2O3। फिर से मैं फार्मूला को दोहराता हूँ, Na2S2O3 sodium thiosulphate का फार्मूला है। इनका यूज फोटोग्राफी में स्थिरीकरण के लिए प्रयोग किया जाता है। Next question, question number three and important question for all examination. सभी जैव यौगिकों का अनिवार्य मूल्य तत्व कौन सा है? अनिवार्य मूल्य तत्व, तो इसका जो सही आंसर है वो है कार्बन। कार्बन सभी जैव यौगिकों का अनिवार्य मूल्य तत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, और ये Important Question है, बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीटेड हुआ है। तो ये क्वेश्चन है, भोपाल गैस त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था? ठीक है, इनका जो सही आंसर है वो है मिथाइल आइसोसाइनाइड। क्या? मिथाइल आइसोसाइनाइड। इनका जो फार्मूला है वो है C2H3N। क्या है? C2H3N। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस उपयुक्त मानी जाती है? ठीक है, इनका जो सही आंसर है वो है एथिलीन गैस। क्या? एथिलीन गैस फलों को पकाने के लिए उपयुक्त मानी जाती है। ठीक है, इनका जो फार्मूला है वो है C2H4। क्या है इनका formula? C2H4। Next question की ओर चलते हैं। देखिए ये सारे क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है, तो आप इनको नोट करते जाए अपने नोटबुक में कि बाद में आप इसे रिवीजन कर सकें, क्योंकि जीके, जीएस और करंट अफेयर एक ऐसा सब्जेक्ट है जिनमें आप रेगुलर मोड में प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो फिर आपका अच्छा रिजल्ट नहीं हो पाएगा। ये सब बहुत दिन होने के बाद स्टूडेंट भूल जाते हैं, इसके लिए आप बार बार रिवीजन करते रहें। Next question, question number six, bullet proof. क्या बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए कौन से बहुलक का प्रयोग होता है? तो इनका जो सही आंसर है वो है पॉलीकार्बोनेट। क्या पॉलीकार्बोनेट का इस्तेमाल बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए किया जाता है? ठीक है, next question, question number seven, मोमबत्ती किस हाइड्रोकार्बन की बनी होती है? ठीक है, मोमबत्ती जो है वो एक हाइड्रोकार्बन से बनी होती है। इनका जो सही आंसर है वो पैराफिन। क्या पैराफिन हाइड्रोकार्बन से मोमबत्ती का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, पेयजल, पेयजल में उपस्थित जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इनका जो सही आंसर है वो है क्लोरीन। क्या क्लोरीन? इनका जो फार्मूला, फार्मूला होता है वो है Cl। क्या Cl and chlorine. ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, गोताखोर सांस लेने के लिए किसका मिश्रण प्रयोग करता है? इनका जो सही आंसर है वो है ऑक्सीजन तथा हीलियम। क्या गोताखोर जी जो होते हैं, जो पानी में डुबकी लगाते हैं गोताखोर, ठीक है, तो वो जो ऑक्सीजन यूज करते हैं सिलेंडर में वो ऑक्सीजन तथा हीलियम होता है। क्या ऑक्सीजन तथा हीलियम को यूज करते हैं? हम लोग सोचते थे कि सिर्फ ऑक्सीजन यूज करते हैं, ऐसा नहीं, ऑक्सीजन तथा हीलियम। और वो कौन से रेशियो में यूज होता है? तो वन इस टू फोर, एक अनुपात चार के रेशियो में यूज किया जाता है। ठीक है, next question, question number ten, an important question, marsh gas किसे कहा जाता है? मार्स गैस किसे कहा जाता है? तो इनका जो सही आंसर है वो है मीथेन। क्या मीथेन को मार्स गैस के नाम से भी जाना जाता है। इनका जो फार्मूला है वो सी एच फोर, क्या सी एच फोर मीथेन का फार्मूला है, ये ध्यान में रखिएगा, ये कभी-कभी पूछ दिया जाता है फार्मूला, इसीलिए मैं फार्मूला जो है वो उसके बगल में लिख दिया हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन, उत्पादक, उत्पादक गैस मुख्यतः किसका मिश्रण है? ठीक है, इनका जो सही आंसर है वो है नाइट्रोजन तथा कार्बन मोनोऑक्साइड। क्या नाइट्रोजन तथा कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पादक गैस का मुख्यतः मिश्रण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, कपड़ों में स्याही या इंक, I N के, इंक मतलब जो पेन में इंक होता है वो, कपड़े में स्याही और जंग के धब्बे, आयरन या फिर किसी भी प्रकार के जंग के धब्बे मिटाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इनका जो सही आंसर है वो है ऑक्सीलेट अम्ल। क्या ऑक्सीलेट अम्ल? इनका फॉर्मूला क्या होता है? तो फॉर्मूला आप ध्यान में रखिएगा, इनका फॉर्मूला होता है C two H two O four. क्या C two H four, sorry, C two H two O four oxalate अम्ल का फार्मूला होता है। और ऑक्सीलेट अम्ल का हम इस्तेमाल कहाँ करते हैं? कपड़े से स्याही या तो जंग के धब्बे हटाने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, किडनी स्टोन में पाया जाता है? किडनी स्टोन या तो फिर पथरी जो होता है, ठीक है, ये किडनी स्टोन में क्या क्या पाया जाता है? तो कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन, क्या calcium oxalate stone kidney stone में पाया जाता है, ठीक है। इनका जो फार्मूला है कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन का, ये है C A C two O four, ठीक है, C A C two O four calcium oxalate stone का फार्मूला है। और ये कहाँ पाया जाता है? तो किडनी स्टोन में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये क्वेश्चन है फोर्टीन, चूहे में विष में, चूहे के विष में कौन सा रासायनिक होता है? ठीक है, चूहे का जो विष होता है उसमें कौन सी रासायनिक होता है? तो इनका जो सही आंसर है वो है जिंक फॉस्फाइड। क्या? Zinc phosphide. इनका फार्मूला क्या है? तो Z N three P two, ठीक है, क्या? Z N three P two इनका फार्मूला है, केमिकल फार्मूला, ठीक है। तो ये जिंक फॉस्फाइड है वो चूहे के विष में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किस द्रव के एकीकृत होने पर मांसपेशीय थकान का अनुभव होता है? कभी-कभी हम ज़्यादा जब काम कर देते हैं या तो ज़्यादा चल देते हैं, एक्स्ट्रा वर्क कर देते हैं, तो हमारे मांसपेशियों में क्या दर्द होना स्टार्ट होने लगता है। तो ये किसके कारण होता है, कौन से अम्ल के कारण? तो लैक्टिक अम्ल, जिसे हम लैक्टिक एसिड भी इंग्लिश में बोलते हैं। इनका जो फार्मूला है वो है C two H six O three. क्या है इनका formula? C three H six O three lactic अम्ल का फार्मूला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सिरका के खट्टा होने का कारण क्या है? ठीक है, तो इसका जो कारण है वो एसिटिक अम्ल के कारण सिरका जो होता है वो खट्टा हो जाता है। अब सिरका अम्ल का फार्मूला क्या है? तो C H three C double O H, C H three C O O H, ऐसा आप बोल सकते हैं। ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, फार्मूला को आप नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि ये फार्मूला भी कभी-कभी पूछ दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, आरडीएक्स का अन्य नाम क्या है? आरडीएक्स का अन्य नाम क्या है? तो इनका जो अन्य नाम है वो है साइक्लोनाइट और हेक्सोजेन टी फोर। क्या? साइक्लोनाइट या तो हेक्सोजेन या तो फिर टी फोर आरडीएक्स का अन्य नाम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन, गोबर गैस का मुख्य तत्व क्या है? ठीक है, गोबर गैस का मुख्य तत्व क्या है? तो इनका जो सही आंसर है वो मीथेन। गोबर गैस का जो मेन कंपोनेंट होता है वो मीथेन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, एलपीजी मुख्यतः किसका मिश्रण है? एलपीजी मुख्यतः किसका मिश्रण है? तो इनका जो सही आंसर है वो है ब्यूटेन और प्रोपेन। जो एलपीजी बना होता है वो ब्यूटेन और प्रोपेन के मिक्सचर से बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वैसे तो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बट ये थोड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एलपीजी के रिसाव की पहचान के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? ठीक है, जब कभी एलपीजी हम लोग घर में यूज़ करते हैं तो जो रिसाव होता है तब हमें पता चल जाता है उसके गंध से, गंध के कारण कि एलपीजी का जो है वो रिसाव हो रहा है। ठीक है, तो वो कैसे पता चलता है? ठीक है, उसमें क्या मिला होता है ब्यूटेन और प्रोपेन के साथ, ब्यूटेन और प्रोपेन के साथ कि हम लोग को पता चल जाता है कि एलपीजी में क्या मिला हुआ है। ठीक है, तो इनका जो सही आंसर है वो इथाइल मार्केप्टेन। क्या? इथाइल मार्केप्टेन एलपीजी के रिसाव की पहचान के लिए उसमें मिलाया जाता है, ध्यान में रखिएगा स्टूडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके लिए है, आप इस क्वेश्चन को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताएंगे कि इनका सही आंसर क्या है। क्वेश्चन है, मोती मुख्य रूप से किसका बना होता है? जो मोती होता है, ठीक है, वो मुख्य रूप से किसका बना होता है? ठीक है, तो इनका जो आंसर है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताएंगे कि इनका सही आंसर क्या है। अगर इस तरह के क्वेश्चंस आपको आंसर नहीं पता है तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाकर एक एक वीडियो को देख सकते हैं। हम एक प्लेलिस्ट में 20 क्वेश्चन डालते हैं, अगर एक दिन भी आप 20 क्वेश्चन करेंगे तो काफ़ी क्वेश्चन हो जाएगा। ठीक है, धीरे धीरे के धीरे धीरे करके करिए क्वेश्चन, तभी आपको याद रहेगा। और बार बार प्रयास कीजिए कि लर्न करने का, जब आपको खाली टाइम मिले तभी आप अच्छा में अच्छा एग्जाम में अच्छा मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। तो चलिए ये वीडियो आगो अगर आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ आप मेरे चैनल touch exam को SBSCRIBE और लाइक करना ना भूलेंगे। Thanks for watching, have a nice day.